MIS scheme मतलब Monthly Income Scheme, एक ऐसी स्कीम जो हमारे investment पर हमें रेगुलर इनकम प्रोवाइड करती है, just like pension. Monthly income scheme दो प्रकार की होती है, एक MIS scheme जो हम पोस्ट ऑफिस पर जाकर खोल सकते हैं और एक MIS scheme जो हम बैंक्स में जाकर खोल सकते हैं। ये दोनों ही अलग-अलग तरह की MIS scheme है। मतलब पोस्ट ऑफिस पे जो MIS scheme हमें मिलती है उसके कुछ फीचर्स हमारे बैंक में खोले जाने MIS scheme के साथ नहीं मिलती है और बैंक में खोले जाने वाली MIS scheme की कुछ फीचर्स पोस्ट ऑफिस पर खोले जाने वाले MIS scheme के साथ नहीं मिलते हैं। आज इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा पोस्ट ऑफिस पर खोले जाने वाले MIS scheme के बारे में। बताऊंगा इस MIS scheme में आखिर कौन-कौन से फीचर है, आखिर कौन-कौन से लोग MIS scheme को पोस्ट ऑफिस पर जाकर खोल सकते हैं, क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ है MIS scheme को खोलने की और किस तरह से रेगुलर इनकम प्रोवाइड करेगी ये MIS scheme हमारे investment पे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बिराज और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की video को शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, आज हम डिस्कस करेंगे पोस्ट ऑफिस पर खोले जाने वाली MIS scheme के बारे में। तो MIS scheme को सबसे पहले खोलने के लिए तो हमें अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में विजिट करना होगा। वहां जाकर MIS application form होगी, मतलब MIS account opening application form होगी। हमें अपने साथ दो copy photograph, passport size photograph ले जानी है, उसके साथ एक आइडेंटिटी प्रूफ और एक एड्रेस प्रूफ की जेरोक्स कॉपी भी ले जानी है। आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ की जेरोक्स के साथ हमें ओरिजिनल कॉपी भी अपने साथ रखनी है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के अधिकारी हमारी जेरोक्स कॉपीज़ के साथ हमारी ओरिजिनल कॉपी को वेरीफाई करेगी। चलिए पो-, पोस्ट ऑफिस पर हमने विजिट कर लिया, MIS account opening application form को भी ले लिया और साथ में अपनी जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसे भी वेरीफाई करा लिया। उसके बाद हमें पोस्ट ऑफिस पर MIS application form को फिलअप करनी है। MIS application form को फिलअप करते समय हमें ख्याल रखना है, वहाँ एक ऑप्शन होगा नॉमिनेशन ऑप्शन। जी हाँ, नॉमिनेशन ऑप्शन मतलब अगर अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ कुछ दुर्घटना घट जाती है तो उस सिचुएशन में हमारी MIS अकाउंट में जितने भी पैसे जमा है उस पैसों को हमारे नॉमिनी को दे दिया जाएगा। अगर ये नॉमिनेशन ऑप्शन हम नहीं फिल करेंगे तो उस समय जो भी हमारे लीगल हायर हो गए उससे काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो नॉमिनेशन देना मत भूलिएगा अपनी MIS अकाउंट के अगेंस्ट में। तो मैंने MIS application account opening form को फिलअप कर दिया, सारे डॉक्यूमेंटेशन की वेरिफिकेशन भी हो गई, नॉमिनेशन डिटेल भी भर दिया। उसके बाद हमें MIS application form को बैंक के अधिकारी को दे देना है और उसके बाद हम बैंक के अधिकारी हमारे अगेंस्ट एक MIS अकाउंट खोल देगा।
तो MIS अकाउंट खोलने से पहले हमें कुछ ऐसी MIS अकाउंट के बारे में जानकारी है जो हमारे लिए जानना आवश्यक है। कुछ ऐसे फीचर्स है MIS अकाउंट के बारे में जिनके बारे में जानना हमारे लिए काफ़ी आवश्यक है अगर हम एक MIS account post office पर खोलना चाहते हैं। तो चलिए वन बाय वन जान लेते हैं आखिर कौन-कौन से वो फीचर्स है MIS अकाउंट की। सबसे पहले तो MIS अकाउंट को भारत का कोई भी नागरिक खोल सकता है जिसकी उम्र 10 साल से ऊपर है। माइनर के साथ एक गार्जियन को जोड़ना आवश्यक है जब तक कि उस माइनर की उम्र दस, 10 साल से 18 साल तक नहीं हो जाती, और 18 साल अचीव करने के बाद उस माइनर के अकाउंट को जॉइंट से सिंगल कर दिया जाएगा। तो, तो पोस्ट ऑफिस पर खोले जाने वाली MIS को कोई भी भारतीय नागरिक खोल सकता है, लेकिन माइनर के साथ एक लीगल गार्जियन को जोड़ना आवश्यक है। MIS अकाउंट को मिनिमम 1500 रुपये से खोला जा सकता है पोस्ट ऑफिस पर, और मिनिमम और जो मैक्सिमम अमाउंट है वो होती है साढ़े चार लाख रुपये अगर हम इंडिविजुअली अपने लिए खोल रहे हैं। और अगर हम जॉइंटली खोलना चाहते हैं किसी के साथ भी, एक व्यक्ति के साथ या एक से ज़्यादा व्यक्ति के साथ भी हम जॉइंट अकाउंट खोल सकते हैं, जॉइंट MIS अकाउंट, तो उस सिचुएशन में जो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ investment हो जाएगी वो हो जाएगी 9 लाख रुपये। मतलब अगर इंडिविजुअली सिंगल खोलना चाहते हैं तो मिनिमम investment 1500 रुपये और मैक्सिमम होगी साढ़े चार लाख रुपये, और अगर जॉइंटली खोलना चाहते हैं तो मिनिमम investment होगी 1500 ही रुपये, लेकिन जो मैक्सिमम investment होगी वो हो जाएगी 9 लाख रुपये। MIS अकाउंट में जो रेट ऑफ interest होती है उसे डिसाइड करती है central government. MIS account post office पर खोले जाने वाली small savings scheme के तहत ही आती है, जिसको बैक करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। मतलब MIS अकाउंट में हम जितने भी पैसे investment करेंगे उसे गारंटी प्रोवाइड करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो इस तरह से MIS अकाउंट एक फुल्ली सिक्योर्ड अकाउंट है। MIS अकाउंट में जो करंट रेट ऑफ interest मिल रही है वो है 7.6% और ये rate of interest every quarter change हो जाती है। इसे डिसाइड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही करती है। MIS अकाउंट को हम एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मतलब अगर मैंने अपनी एक MIS अकाउंट अभी मेरे घर के सामने वाली पोस्ट ऑफिस पर खोला हुआ है और कुछ साल बाद मेरी कहीं दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाती है तो मैं अपने उस MIS अकाउंट को अपने करंट पोस्ट ऑफिस से अपने उस पोस्ट ऑफिस पर ट्रांसफ़र कर सकता हूँ जिस पोस्ट जहाँ मेरी करंट पोस्टिंग हो गई है। MIS अकाउंट की जो मैच्योरिटी पीरियड होती है वो होती है 5 सालों के लिए। मतलब MIS अकाउंट को 5 सालों के लिए ही खोला जा सकता है। 5 साल होने के बाद एक एप्लीकेशन देके हम फिर से अपने उस MIS अकाउंट को एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन जो मैक्सिमम मैच्योरिटी पीरियड है वो होती है 5 सालों के लिए। MIS अकाउंट में जैसे कि मैंने आपको बताया ही 5 साल मैच्योरिटी पीरियड होती है, लेकिन अगर प्री मैच्योर विड्रॉल की बातें करें तो MIS अकाउंट में अगर हम 5 साल से पहले अपने investment पैसों को निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं, लेकिन उस पर फाइन लग जाएगी।
एक साल से नीचे अगर निकालना चाहते हैं तो हमें फ़ाइन देनी पड़ेगी। ए, अगर एक से तीन सालों के अंदर निकालना चाहते हैं तो दो परसेंट हमारी फ़ाइन लग जाएगी, हमारी जितनी भी investment अमाउंट है एज ए पेनल्टी। और अगर तीन से पाँच सालों के बीच में निकालना चाहते हैं तो पेनल्टी लग जाएगी one percent on our investment. MIS account के अगेंस्ट में कोई भी हमें टैक्स एग्जेम्पशन नहीं मिलता है, मतलब MIS account में जितनी भी अमाउंट हमारी investment या फिर interest अमाउंट होगी वो फुल्ली की फुल्ली टैक्सेबल होगी। लेकिन जो interest अमाउंट हमारे पास आएगी उस पर TDS रिटर्न हमें नहीं भरना है, मतलब TDS डिडक्शन नहीं होगा। तो MIS account में कोई भी टैक्स एग्जेम्पशन नहीं है, लेकिन TDS एग्जेम्पशन है। MIS account के अगेंस्ट में हम लोन ले सकते हैं। कोई कोई पोस्ट ऑफिस लोन देता है, कोई कोई पोस्ट ऑफिस लोन नहीं देता है। ये फुल्ली जो भी डिसीजन मेकिंग पावर है वो फुल्ली उस रिस्पेक्टिव पोस्ट ऑफिस के अधिकारी के पास ही होगी। MIS account की जो सबसे बड़ी विशेषता है जिसके लिए MIS account को मेनली खोला जाता है वो है इसकी pay out option. Pay out option का मतलब है जो भी interest अमाउंट हमारी investment के अगेंस्ट में हमें MIS account के थ्रू मिलेगी उस अमाउंट को हम ले सकते हैं monthly, क्वार्टरली, सेमी एनुअली या फिर annually. Monthly, quarterly, semi annually या एनुअली को कुछ इस तरह से समझते हैं। पकड़ लीजिए मैंने एक investment कर रखा है एक MIS account में और मुझे सालाना interest मिल रही है उस MIS account के अगेंस्ट में बारह हज़ार रुपये। तो उस बारह हज़ार रुपये को अगर मुझे monthly लेना है तो मैं डिवाइड कर दूंगा बाई ट्वेल्व, तो मुझे एक हज़ार रुपये हर महीने MIS account के थ्रू मेरी जो पोस्ट ऑफिस पे सेविंग अकाउंट है उस पर ट्रांसफ़र हो जाएगी। अगर यही पैसा मुझे क्वार्टरली लेना है तो मैं डिवाइड कर दूंगा बाय फोर, तो मुझे तीन हज़ार रुपये एवरी थ्री मंथ्स मेरे सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी फ्रॉम MIS account. और यही पैसे अगर मुझे से, सेमी एनुअली लेना है तो उसे मैं डिवाइड कर दूंगा बाय टू, तो मतलब बारह हज़ार को दो भाग में भाग कर देंगे तो एवरी सिक्स मंथ छः हज़ार रुपये मेरी सेविंग अकाउंट में जो पोस्ट ऑफिस में है उसमें कौन ट्रांसफ़र हो जाएगी फ्रॉम MIS account. और अगर मुझे एनुअली लेना है तो उसे मैं बारह हज़ार रुपये को एक साथ ही एनुअली ले सकता हूँ। तो ये जो ऑप्शन है इसी के लिए मेनली MIS account को खोला जाता है और MIS account जो है उसका नाम भी इसीलिए रखा गया है Monthly Income Scheme. तो ये अकाउंट मेनली उन्हीं लोगों के लिए है जो जिनको रेगुलर पेमेंट की ज़रूरत है। तो मेनली पेंशनर्स ही पोस्ट ऑफिस पर जाकर MIS account को खोलते हैं क्योंकि उन्हें ही आफ्टर रिटायरमेंट कुछ रेगुलर इनकम की ज़रूरत पड़ती है।
तो ये है वो फीचर जिसके बारे में जानना आपके लिए आवश्यक है अगर आप एक MIS अकाउंट को खोलना चाहते हैं। आशा है इस वीडियो से आपके मन में कुछ MIS अकाउंट के प्रति जो भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे, और अगर क्लियर नहीं हुए फिर भी कोई डाउट्स है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और अपनी डाउट्स वहाँ लिखिए। मैं पूरी ट्राई करूँगा आपके डाउट्स को क्लियर करने की। आशा है इस वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और अगर मिली है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और सब्सक्राइब करके सामने वाली बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.